तो ऑल्ट कॉइन सीजन का ट्रेलर आपने देख लिया होगा, जहां पे कुछ कॉइन्स के अंदर 20-30% का पंप आया है एंड कुछ ऑल्ट कॉइन्स तो रातों रात यहाँ पे 3x 2x तक हो गए हैं। नाउ यहाँ पे हाई मार्केट कैप वाले कार्डोनो जैसे कॉइन्स भी हमें 2x होते हुए देखे हैं पिछले कुछ ही दिनों के अंदर। Now alt coin season आने से लगभग तीन दिन पहले मैंने आपको वीडियो के अंदर बता दिया था, क्लियर बता दिया था ऑल्ट सीजन कमिंग एंड वहां से काफी लोगों ने अच्छा फायदा उठाया और अच्छा प्रॉफिट इससे बनाया है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको और डिटेल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ ऑल्ट सीजन के बारे में। बात करेंगे कि कौन से ऑल्ट कॉइन्स और पंप करते हुए देख सकते हैं, अगली रैली हमें कब देखने को मिलेगी, कितनी रैली ये कंटिन्यू होगी एंड कब ये ऑल्ट सीजन हमें एंड होता हुआ देगा। उसके अलावा ऑल्ट कॉइन्स का अपडेट लेंगे क्या करके एंड बात करेंगे बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको तीन चीजें एक्सप्लेन करता हूं जो आपके लिए समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला होता है क्रिप्टो मार्केट कैप टोटल वाला, ठीक है। दूसरा हमारा होता है बिटकॉइन डोमिनेंस एंड तीसरा हमारा होता है ऑल्ट कॉइन डोमिनेंस। अब देखो, टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप का मतलब होता है कि ऑल ओवर क्रिप्टो मार्केट के अंदर कितना टोटल इन्वेस्टमेंट हो रखा है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कॉइन मार्केट कैप के ऊपर जाओगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 2.76 ट्रिलियन इस समय क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्टमेंट हो रखा है एंड ये 2% इंक्रीज हुआ है लास्ट 24 आवर्स के अंदर। नाउ अगर टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप बढ़ता है, डेट मींस कि ऑल्ट कॉइन्स के अंदर भी पैसा जा सकता है और बिटकॉइन के अंदर भी पैसा जा सकता है एंड ऑल ओवर ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव इंडिकेशन होता है पूरी क्रिप्टो मार्केट के लिए, जो कि आप देख सकते हो लास्ट टाइम हमें यहाँ पे ब्रेकआउट होता हुआ देखा था एंड इसके बढ़ने के बाद ही, इसके ब्रेकआउट आने के बाद ही हमें ऑल ओवर बड़ी रैली बिटकॉइन और ऑल्ट कॉइन दोनों के अंदर देखने को मिली है। नाउ करंटली ऑल ओवर जो हमारा टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप है वो एक मेजर रेजिस्टेंस के पास है, जो कि अगर ब्रेकआउट होता है तो अगला लेवल यहाँ पे थ्री ट्रिलियन का रहेगा। एंड मैं आपको अगर थ्री ट्रिलियन का लेवल दिखाऊं तो ये वही लेवल है जो कि हमें लास्ट बुल रन के अंदर देखने को मिला था, जो कि 2021 के अंदर आया था, जहां पे नवंबर के अंदर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट थ्री ट्रिलियन डॉलर के आसपास हमें जाता हुआ दिखा था ये टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप, जो कि अगर यहाँ पे जाएगा तो हमें एक बुल रन टोटली देखने को मिलेगा यहाँ पे। अब क्योंकि इस बार बहुत ज्यादा इंस्टीट्यूशन बिटकॉइन के अंदर आ चुके हैं, बहुत ज्यादा यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप की जीतने के बाद और इन्वेस्टर आएंगे मार्केट के अंदर एंड दैट्स वाई एक्सपेक्टेशन ये लगाई जा रही है कि फोर ट्रिलियन से लेके एटलीस्ट फाइव ट्रिलियन डॉलर के बीच में हमें ऑल ओवर ये टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप जाता हुआ दिखेगा क्रिप्टो का आने वाले कुछ दिनों के अंदर, कुछ महीनों के अंदर। अब अगर ऐसा होता है तो यहाँ पे ऑल ओवर बिटकॉइन के लिए भी पॉजिटिव होगा, ऑल्ट कॉइन्स के लिए पॉजिटिव होगा, क्योंकि ऑल ओवर सारा इन्वेस्टमेंट मार्केट के अंदर हमें आता हुआ दिखेगा। तो उम्मीद करता हूँ आप टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप का मतलब समझ गए होंगे कि ऑल ओवर मार्केट के अंदर कितना इन्वेस्टमेंट हो रखा है, ये ये शो करता है। एंड इसका इंक्रीज होने का मतलब ये होता है या इसका बुलिश होने का मतलब ये होता है कि ऑल ओवर मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट नया आ रहा है, जो कि मार्केट के लिए एक बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज होती है। ना दूसरा हमारा होता है बिटकॉइन डोमिनेंस। बिटकॉइन डोमिनेंस का मतलब ये होता है कि ऑल ओवर जो ये टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप है, जो अभी आपने देखा 2.76 ट्रिलियन डॉलर का है, इसमें से कितना परसेंटेज बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्टेड है, जो कि आप देख सकते हो अभी ऑलमोस्ट यहाँ पे 59% के ऊपर चल रहा है। डेट मीन्स की नाइन आप यहाँ पे जो ट्रिलियन देख रहे हो डॉलर, इसमें से लगभग लगभग साठ परसेंट के आसपास अभी बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्टेड है। तो ऑल ओवर ये परसेंटेज दिखाता है कि यहाँ पे जितना क्रिप्टो मार्केट में पूरा इन्वेस्टमेंट है उसमें से कितना परसेंटेज बिटकॉइन के अंदर रखा है। एंड दैट्स वाई जब भी ये इंक्रीज होता है तब हमें ऑल्ट कॉइन थोड़े फॉलो करते हुए दिखते हैं, बिकॉज बिटकॉइन के अंदर परसेंटेज बढ़ रहा होता है इन्वेस्टमेंट का जो क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्टेड है। नाउ तीसरा हमारा होता है ऑल्ट कॉइन डोमिनेंस, जिसका मतलब अगर हम टेक्निकली देखते हैं तो सिंपल सा ये होता है कि टॉप टेन यहाँ पे जो क्रिप्टो करेंसी है उनके मार्केट कैप को अगर हम यहाँ पे हटा दें तो कितना परसेंटेज यहाँ पे इन्वेस्टेड हो रखा है बाकी ऑल्ट कॉइन्स के अंदर, वो ये शो करता है। अगर हम बात करते हैं लास्ट बुल रन की, तो लास्ट बुल रन के अंदर 2021 के अंदर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट ये 20% के आसपास हमें जाता हुआ दिखा था। एंड ये कब गया था? जनवरी 2022 के अंदर, यानी कि 2021 के जब बुल रन में बिटकॉइन ने टॉप लगाया उसके जस्ट दो तीन महीने बाद ये हमें टॉप लगाता हुआ दिखा था, जहां पे ऑलमोस्ट 20% के आसपास ही गया था। एंड ज़्यादातर मेजर ऑल्ट कॉइन जो भी थे टॉप हंड्रेड में वो हमें पंप करते हुए दिखे थे। अभी करंटली ऑलमोस्ट बिल्कुल बॉटम के ऊपर ये यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, बुलिश एंगल्फिंग बना रखा है वीकली चार्ट के अंदर, एक ब्रेकआउट ही कर चुका है। एंड अभी इसके अंदर बहुत पंप आना बाकी है, जो कि हमें इंडिकेशन देता है कि ऑल्ट कॉइन्स में अभी काफी पोटेंशियल बचा है। ना मार्केट कुछ इस तरीके से मूव करती है। सबसे पहले होता है हमारे पास टोटल मार्केट कैप, अगर ये इंक्रीज कर रहा है, ठीक है, और साथ में बिटकॉइन डोमिनेंस भी इंक्रीज कर रहा है, तब कोई दिक्कत नहीं है, ऑल्ट कॉइन्स हल्के हल्के इंक्रीज करते हैं। बट अगर टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप तेजी के साथ इंक्रीज कर रहा है, जो कि आप देख सकते हो अभी कर रहा है, एंड बिटकॉइन डोमिनेंस फॉल कर रहा है, जो कि कल करा था परसों करा था, उस समय पे हमें ऑल्ट कॉइन्स डबल तेजी के साथ इंक्रीज करते हुए देखते हैं, बिकॉज इन्वेस्टमेंट तो मार्केट के अंदर आता है बट वो बिटकॉइन के अंदर नहीं जाता तो कहाँ जाएगा, ऑल्ट कॉइन्स में। That's why altcoins form करते हैं। तो ये चीज तो आपको इससे क्लियर हो गई होगी कि अगर टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप बढ़ेगा, यानी कि नया इन्वेस्टमेंट मार्केट के अंदर आएगा, एंड बिटकॉइन डोमिनेंस गिरेगा, यानी कि परसेंटेज जो है बिटकॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट की वो कम होगी, तो altcoins Season हमें देखने को मिलेगा, ऑल्ट कॉइन्स अच्छे गेन्स हमें देते हुए दिखेंगे। अब सवाल ये है कि होता कब है, तो देखो इसको समझने के लिए बहुत सिंपल है। सबसे पहले क्या होता है, बिटकॉइन एक टॉप लगाता है, 2021 में मैं बात कर रहा हूँ, एक टॉप लग जाता है और वो टॉप जो लगता है वो बिटकॉइन डोमिनेंस के साथ लगता है, जो कि अभी लगेगा मेरे हिसाब से। एंड बिटकॉइन डोमिनेंस मेरे हिसाब से 63% तक जाता हुआ हमें दिख सकता है मैक्सिमम, यहाँ तक जाएगा, बिटकॉइन ऊपर जाएगा, ऑलमोस्ट वन लाख डॉलर के आसपास अब बिटकॉइन आपको जाता हुआ दिखेगा। उसके बाद जब टॉप लग जाएगा और बिटकॉइन फॉल करेगा, जब बिटकॉइन करेक्शन लेगा, फिर बिटकॉइन जब रिकवरी करेगा, तो उस रिकवरी के अंदर अगर डोमिनेंस यहाँ पे रिकवरी नहीं करता, साथ में डोमिनेंस लगातार फॉल करता रहता है, तो वो एक ऐसा सीन क्रिएट होता है जहाँ पे ऑल्ट कॉइन डोमिनेंस हमें पंप करता हुआ दिखता है एंड हमें एक बड़ा ऑल्ट सीजन देखने को मिलता है। एंड अभी आपने जो देखा वो सही में बस एक ट्रेलर था, अभी ऑल्ट कॉइन सीजन बहुत ज़्यादा बाकी है, बिकॉज अभी ये सिर्फ टेन परसेंट भी नहीं आया, ठीक है, एंड इसको ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के आसपास जाना है। अगर ट्वेंटी परसेंट नहीं भी जाता है, सिर्फ पंद्रह परसेंट भी चला जाता है, तो सोचो कितना होगा। अभी आपने सिर्फ एक दो परसेंट का मूवमेंट देखा था, अगर ये दस पंद्रह परसेंट यहाँ से ऊपर चला गया तो आप अंदाजा भी नहीं ला सकते। जितने भी आप यहाँ पे कॉइन्स देख रहे हो, ये टॉप हंड्रेड के अंदर जो भी आपको दिख रहे हैं, ये सब आपको टू एक्स होते हुए दिख जाएंगे विद इन नाइट्स। तो ट्रेलर आपने देख लिया है, बट पिक्चर अभी पूरी बाकी है, उसको समझने के लिए उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी।
एंड आपको समझ में आ गया होगा कि ऑल्ट कॉइन डोमिनेंस क्या होता है, बिटकॉइन डोमिनेंस क्या होता है and total crypto market cap क्या होता है। रिलेशन भी मैंने आपको समझा दिया। नाउ करंटली कुछ ऑल्ट कॉइन्स को देखें एंड उनके इंपॉर्टेंट लेवल्स को देखें तो सबसे पहले इथेरियम आता है। इथेरियम अगर इस समय पे हमें 2771 डॉलर के आसपास मिलता है दोबारा से, तो एक अच्छा बाय बन सकता है। उससे पहले बाइंग करना रिस्की है बिकॉज ओवर वैल्यू ये हो चुका है एंड मैंने आपको बाइंग लगभग पच्चीस सौ डॉलर पे बताई थी। फिर हमारे पास बी एन बी कॉइन आता है जो कि एक रिटेस्ट करने जा रहा है इस समय पे। अगर रिटेस्ट सक्सेसफुल होता है that means कि छह सौ डॉलर के आसपास एक बुलिश डेली कैंडल क्लोजिंग यहाँ पे होती है तो बी एन बी के अंदर एंट्री बन सकती है, बट उससे पहले एंट्री लेना रिस्की रहेगा। बाकी ब्रेकआउट अच्छा है मेरे हिसाब से, एक रिटेस्ट यहाँ पे अच्छे से हो जाएगा, फिर हमें रैली कंटिन्यू करता हुआ दिखेगा बी एन बी एंड सात सौ डॉलर तो ईजिली जाना चाहिए बी एन बी को इस ऑल्ट सीजन के अंदर। उसके बाद फिर हमें सोलाना देखने को मिलता है जो कि अपना टॉप ऑलरेडी लगा चुका है। सोलाना मेरे हिसाब से अगर यहाँ पे लगभग 178 डॉलर तक गिर के आता है तो एंट्री का मौका बनना चाहिए। उससे पहले एंट्री लेना इसके अंदर बहुत रिस्की रहेगा बिकॉज मेरे हिसाब से काफ़ी ओवर वैल्यू है, क्योंकि मैंने इसी सोलाना को बीस डॉलर पंद्रह डॉलर में बाय करा है। उसके बाद अगला प्रोजेक्ट आक्रम आता है जिसको मैं होल्ड कर रहा हूँ, मेरी बाइंग यहाँ पे है। आक्रम मुझे लगता है ईजिली 2.7 डॉलर को हिट कर देगा एंड इसका नेक्स्ट टारगेट हम 4 डॉलर के आसपास भी लेके चल सकते हैं। इस ऑल्ट सीजन के अंदर आक्रम काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है, काफ़ी बुलिश रहा है पूरे 2024 के अंदर एंड काफ़ी अच्छा फंडामेंटली भी ये लोग काम कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारे पास चेन लिंक, इसके अंदर यहाँ पे बाइंग बताई थी, अच्छा परफॉर्म कर चुका है। अभी फिलहाल अगर आपको एंट्री लेनी है तो एक रिटेस्ट हमें देखने को मिल सकता है 12.34 तक अगर करके आता है तो एंट्री का मौका बनेगा, अदरवाइज रिस्की है। उसके बाद इस फाइव था जिसके अंदर मैं बाइंग बता रहा था, पंप ऑलरेडी कर चुका है, 1.791 डॉलर जो था उसको ये हिट कर चुका है। मेरे हिसाब से थोड़ा रिटेस्ट हमें इसके अंदर भी देखने को मिलेगा। अगर 1.5 डॉलर के आसपास दोबारा आता है तो एक एंट्री का मौका इसके अंदर भी बन सकता है। उसके बाद है हमारे पास आईएनजी जो अभी भी बुलिश देखने को मिल रहा है, ब्रेकआउट करा हुआ है। मेरे हिसाब से 45 डॉलर तक ईजिली चला जाएगा ऑयल सीजन के अंदर। तो अगर आप होल्ड करना चाहते हो तो कर सकते हो, क्योंकि कल मैंने इसके अंदर बाइंग करी थी पर्सनली, मैं पर्सनली होल्ड कर रहा हूँ एंड मैं यहाँ से कम से कम इसका 45 डॉलर के आसपास टारगेट लेके चल रहा हूँ यहाँ पे अगले तीन महीने के अंदर। नेक्स्ट है हमारे पास आरवी, जिसके अंदर मैंने आपको बिल्कुल बॉटम पे बाइंग बताई थी, अभी ब्रेकआउट ये करा हुआ है, मैं पर्सनली इसको होल्ड कर रहा हूँ। आरवी का टारगेट भी 45 से 47 डॉलर के बीच में मैं लेके चलूंगा इस ऑल्ट सीजन के अंदर। उसके बाद हमारे पास विफ कॉइन है जिसके अंदर कल बाइंग बताई थी। विफ कॉइन भी एक मीम कॉइन है वैसे, बट बुलिश देखने को मिल रहा है। 3.7 तक आराम से ही जा सकता है मेरे हिसाब से, कल बाइंग करी थी तो ये टारगेट लेके चल सकते हो। अगला है नियर प्रोटोकॉल जो मुझे लगता है 8.3 डॉलर तक आराम से हिट कर सकता है, तो इसके अंदर अगर आपने बाइंग करी थी तो होल्ड कर सकते हो, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, जितना होल्ड करोगे उतना रिस्क बढ़ेगा, जितना कम होल्ड करोगे प्रॉफिट बुक कर लोगे उतना रिस्क कम होगा, बट उसका प्रॉफिट भी कम होगा। एंड किसी का रिस्क मैं कैलकुलेट करके नहीं बता सकता कि आप कितना रिस्क ले सकते हो, दैट्स वाई टारगेट जो होता है टोटली आपके ऊपर डिपेंड होते हैं। उसके बाद जेड के कॉइन मैंने आपको कल बताया था, अभी करंटली एक रेजिस्टेंस के पास है बट ब्रेकआउट कर सकता है, मैं पर्सनली इसको स्पॉट के अंदर होल्ड कर रहा हूँ। लाइट कॉइन मैंने आपको बताया था करंटली ऑन रेजिस्टेंस, बट मैं पर्सनली इसको होल्ड करूंगा एंड अगर सत्तर डॉलर के आसपास मुझे दोबारा से ही मिलता है तो मैं दोबारा बाय करने का देखूंगा लॉन्ग टर्म के लिए। उसके बाद जैस्मी कॉइन है जो ब्रेकआउट करा हुआ है बट करंटली एक रिजेक्शन ले रहा है। जैस्मी कॉइन अगर 0.0020 तक गिर के दोबारा से आता है, एक सपोर्ट लेता है तो एक अच्छी बाइंग बन सकती है। उसके बाद टर्बो कॉइन है जो एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। टर्बो अगर आपको यहाँ पे 0.0070 तक मिलता है तो एक अच्छी एंट्री बन सकती है। मैंने पहले से ही लिमिट ऑर्डर ला के छोड़ दिया है। उसके बाद न्यूरो कॉइन है, एक डिटेस्ट करने आ रहा है 0.00210, अगर यहाँ तक गिर के आता है, एक सपोर्ट लेता है तो एक अच्छी एंट्री बन सकती है। एक सडन जंप की उम्मीद यहाँ से रहेगी न्यूरो के अंदर। तो ऑलरेडी कुछ ऑल्ट कॉइन्स और मीम कॉइन्स है जो इस समय पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बुलिश है, जिनके अंदर बाइंग बन सकती है। जिसमें से मेजरली I N J को, आरवीव को, नियर को, जेड की को, इन चारों को मिस नहीं करना है। मैं पर्सनली इनको बाय करके होल्ड करके बैठा हूँ, बाकी टोटली आपके ऊपर मैंने छोड़ दिया है। अगर आपको बाइंग करनी है तो थोड़ा यूएसडीटी भी बचा के रखना, बिकॉज बीच में एक आध करेक्शन जरूर आएगा जो कि हर बार आता है, क्योंकि मार्केट इस समय पे एक्सट्रीम गिट कंडीशन के अंदर है एंड वो करेक्शन एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी आपके लिए। बाकी पिछले कुछ दिनों से मैं बाइंग ही बताता हुआ आ रहा हूँ, तो उम्मीद करता हूँ आप अच्छे खासे प्रॉफिट में होंगे। प्रॉफिट बुकिंग भी हल्के हल्के स्टार्ट कर देना। मैं जिस भी कॉइन में टू एक्स हो जाता हूँ, मैं अपना जो इन्वेस्टमेंट होता है वो निकाल लेता हूँ, बाकी का छोड़ देता हूँ। इस तरीके से मैं ट्रेड करता हूँ। फिर वो जब दोबारा टू एक्स होता है उसके बाद मैं अपना फिफ्टी परसेंट निकाल लेता हूँ। इस तरीके से मैं छोटे छोटे पार्ट्स में अपने प्रॉफिट निकालता हूँ। आप भी इस तरीके से कर सकते हो। जो भी क्रिप्टो करेंसी आपकी टू एक्स हो रही है वहाँ से अपना जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट था वो निकाल लो, फिर वो दोबारा से जब डबल हो जाए तो वहाँ से फिफ्टी परसेंट निकाल लो, फिर वो जब दोबारा से डबल हो जाए तो फिर वहाँ से फिफ्टी परसेंट और निकाल लो। इस तरीके से आप मैक्सिमम प्रॉफिट बना सकते हो। बाकी अगर आपको एक ऐसा Crypto Exchange चाहिए जहाँ पे बिना केवाईसी के आप ट्रेड कर पाओ तो आप Blofin एक्सचेंज का यूज़ कर सकते हो, जिसका यूज़ मैं काफ़ी दिनों से कर रहा हूँ। मेरे यहाँ पे खुद के भी फंड पड़े हुए हैं। अगर एसेट के अंदर मैं आपको जाकर दिखाऊँ तो ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड डॉलर से ज़्यादा मैंने यहाँ पे पड़े हुए हैं, जिससे मैं ट्रेड भी कर रहा हूँ। आप लोग भी ट्राई कर सकते हो। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दिया है। मेरे लिंक से यहाँ पे अकाउंट बनाता हूँ तो आपको एक्स्ट्रा Bonous भी मिल जाएगा।